इंडिया में फेक प्रोटीन पाउडर्स बढ़ते ही जा रहे हैं। What's up four eight Summit certified sports nutrition specialist और आज मैं बताने वाला हूँ latest GNC pro performance 2022 कैसे आप पहचान सकते हो असली है या नकली है, वो भी चुटकियों में। सबसे पहले बॉटल की आगे चेक करिए जहाँ Pro Performance लिखी है उसकी ठीक राइट हैंड कॉर्नर पे छोटी सी टी एम या आर सिंबल है या नहीं, और जितनी भी जगह बॉटल पे Pro Performance लिखा होगा उसके ठीक राइट हैंड कॉर्नर पे छोटी सी टी एम या आर सिंबल ज़रूर होना चाहिए। अगर ये टी एम या आर सिंबल मिसिंग है फिर आपका प्रोडक्ट फेक है। कैप के ठीक ऊपर GNC एम्बॉस होना चाहिए। नोट करिए किसी प्रकार का स्टिकर चिपकाया गया नहीं है कि GNC लिखा हुआ है, बल्कि कैप पे ही काट के GNC लिखा हुआ होना चाहिए। नेक्स्ट चेक करें कि आपके प्रोडक्ट में बारकोड है भी या नहीं। अगर बारकोड है तो पहले की तीन डिजिट को नोट करें, क्योंकि मेरा प्रोडक्ट 048 से शुरू हो रहा है और ये नंबर 40 से 49 के बीच में पड़ता है, इसलिए मेरा प्रोडक्ट जेन्युइन है। आपके प्रोडक्ट में ब्लैक इंक से batch number, manufacturing date and expiration date लिखा होना चाहिए। अब ध्यान से देखें मैन्युफैक्चरिंग डेट और एक्सपायरेशन की डिफरेंस को, ये एग्जैक्टली दो साल होना चाहिए। अगर आपके प्रोडक्ट में ये सब इन्फॉर्मेशन मिसिंग है फिर आपका प्रोडक्ट फेक है। आपके प्रोडक्ट में ग्रीन डॉट होना चाहिए वेजिटेरियन मार्क की, क्योंकि अगर आप इंग्रेडिएंट्स को देखोगे इस प्रोडक्ट की, वो शुद्ध शाकाहारी चीज़ों से बना हुआ है, इसीलिए ग्रीन डॉट होना अनिवार्य है। Genuine GNC performance currently 10 अलग अलग फ्लेवर्स में अवेलेबल है। वो है peanut butter, natural vanilla, chocolate supreme, natural chocolate, unflavoured, creamy strawberry, vanilla cream, banana cream, natural strawberry and cookies and cream. अगर आपके प्रोडक्ट का फ्लेवर्स मैच नहीं कर रहा है तो ऑफिशियल वेबसाइट्स पे चेक करिए, आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, आप मैच कर सकते हो। अगर आपका प्रोडक्ट का फ्लेवर मैच नहीं कर रहा है फिर आपका प्रोडक्ट बहुत चांसेस है कि फेक होने का। बॉटल के ठीक नीचे क्रीज होना चाहिए मोल्ड मार्क की, जो सारी यूएस मेड टब्स में होती है फ्रॉम प्लास्टिक थर्मोफॉर्मिंग। दूसरी चीज़ नोट करें कि बॉटल के क्रीज के सामने एक रिसाइकल ट्रायंगल बना होना चाहिए जिसके नीचे एच डी पी ई लिखा होना चाहिए। कैप खोलने पे आपको वाइट कार्डबोर्ड पेपर का इनर सील मिलेगा जिस पर रेड इंक से GNC लिखा होना चाहिए और इस इनर सील का अंदर ही हिस्सा चांदी की वरक या सिल्वर फॉइल जैसा होना चाहिए। अब ध्यान से देखिए इस इनर सील को कहीं किसी प्रकार से काटी तो नहीं गई है, क्योंकि फेक सेलर्स बहुत ही बारीकी से इस इनर सील को काटते हैं और असली प्रोटीन पाउडर निकाल लेते हैं और फेक सस्ती नकली प्रोटीन पाउडर भर देते हैं, जिससे किडनी वगैरह ख़राब होने की संभावना है। बॉटल पे गार्जियन का स्क्रैच कोड होना चाहिए। नोट करें कि ये स्क्रैच कोड पहले से किसी प्रकार से स्क्रैच करके डिजिट्स कहीं रिवील तो नहीं की गई है। आप इस स्क्रैच कोड को आप एसएमएस भी करके अपने प्रोडक्ट को वेरीफाई कर सकते हो। अगर आपके प्रोडक्ट में ये कोड है ही नहीं या फिर किसी प्रकार से पहले से स्क्रैच किया हुआ था, फिर बहुत चांस है आपका प्रोडक्ट फेक होने का। पहली बार इनर सील खोलने पे कोई क्लम्प्स नहीं होना चाहिए। अगर आपके प्रोडक्ट में क्लम्प्स है तो इसका दो कारण हो सकता है, या तो आपका प्रोडक्ट पहले से एक्सपायरेशन डेट के बिल्कुल नज़दीक है, या फिर आपका प्रोडक्ट पहले से किसी ने खोला है जिसके कारण मॉइस्चर अंदर गया है और क्लम्प्स पाउडर में फॉर्म किया हुआ है। अब बारी है मिक्सिबिलिटी की, जो असली और नकली Pro Performance GNC को अलग करता है। ऑन वन हैंड है मेरे पास one scoop of chocolate supreme और दूसरे हाथ में है लगभग 200 ml ऑफ पानी। आप देख सकते हो कि कितने ही आराम से ये प्रोटीन पाउडर मिक्स हो गया है।
कोई मेहनत नहीं, कुछ नहीं, आराम से चम्मच से आप मिक्स कर सकते हो। और अगर आपके प्रोडक्ट में क्लम्स फॉर्म कर रहा है तो बहुत चांस है ये फेक होने का। अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट है कि आपका प्रोडक्ट फेक है तो आप मेरे इंस्टाग्राम Amit Physique पे फ़ोटो या वीडियो सेंड कर सकते हो अपने प्रोडक्ट की। मैं अपना पर्सनल टाइम निकाल के आपको हेल्प करूंगा, क्योंकि हमारा मेन एम है या मेन मिशन है कि फेक सप्लीमेंट्स इंडिया या फिर वर्ल्ड से ख़त्म करने का। So thank you so much for subscribing and this Amit signing off.